Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, अपोलो हॉस्पिटल पे मैं कब कब बात किया हम लोग पहले वो देखेंगे, ठीक है। एंट्री कहाँ पे हुई हमारी वो भी देखेंगे। थर्टीन्थ में हमारा एंट्री है, ट्वेंटी फर्स्ट में, ट्वेंटी सेवन्थ में पे स्टॉक में फिर से हमारा रीबाइंग हुआ। उसके बाद टेंथ जून को मैं वीडियो अपलोड किया था, रिसेंट एक हफ्ता पहले वीडियो अपलोड किया था। अपलोड करके मैं ये बताया था कि स्टॉक के अंदर हम लोग तो हमारे टारगेट अचीव हो चुके हैं, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग विथ ट्रेलिंग 6110, 6170, 6240 हम लोग ट्रेलिंग के साथ काम करेंगे। एंड अगर आप आज का हाई देखेंगे तो आज का स्टॉक का हाई क्या है, 6219। मैं क्या टारगेट दिया, फाइनल टारगेट 6240। स्टॉक आज का क्लोजिंग क्या दिया, 6181 स्टॉक का क्लोजिंग दिया। इसका मतलब अगर स्टॉक कल 6240 के टारगेट नहीं लगा रहा है और नीचे आते आते स्टॉक 6170 पे क्लोजिंग दे रहा है या लेवल को ब्रेक भी कर रहा है, तो आप क्या करना, स्टॉक में से प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाना, ठीक है। ये थे मेरे प्रीवियस एनालिसिस के अपडेट। अभी नई एनालिसिस क्या है, नई एनालिसिस ये है, स्टॉक में यहाँ पे प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल है, प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल का ट्रेडेड वैल्यू है, जिस ट्रेडेड वैल्यू का स्टॉक रिसेंटली एक सपोर्ट पकड़ा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर स्टॉक में फ्रेश बाइंग होगा, फिर से फ्रेश बाइंग होगा, तो स्टॉक में स्टॉक फॉल करेगा, ब्रेकआउट से सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा, प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल को स्टॉक ब्रेकआउट बनाएगा। अगर ऐसा नहीं किया, समझो स्टॉक ऐसा नहीं किया, तो स्टॉक में क्या होगा, स्टॉक के अंदर आपको एक फॉल देखने को मिलेगा। फॉल जो देखने को मिले मेरे हिसाब से नहीं मिलना चाहिए, फिर भी अगर स्टॉक में हम लोगों को रीबाई करना है प्रीवियस ब्रेकआउट से, ब्रेकडाउन लेवल के ब्रेकआउट से, तो हम लोगों के पास दो लेवल बनेंगे फिर से री एंट्री करने के लिए। अगर कल ट्रेलिंग में प्रॉफिट बुकिंग निकल गया, एक रहेगा 5966, दूसरा रहेगा यहाँ पे 6064। अगर रीबाई करना है तो ये लेवल है, अगर रीबाई नहीं होगा, डायरेक्ट टारगेट लगेंगे तो हम लोग कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। अब उसके लिए अगर हम लोग यहाँ पे MACD देख रहे हैं तो MACD के अंदर स्टॉक इम्प्रॉपर हो रहा है, डायरेक्ट इम्प्रॉपर हो रहा है। इसका मतलब स्टॉक में थोड़ा सा फॉल लेते हुए फिर से स्टॉक को बढ़ाना चाहते हैं। मैं स्टॉक में फाइनल टारगेट कहाँ तक देख रहा हूँ, मैं आपको फाइनल टारगेट बता देता हूँ। यहाँ पे मैं फाइनल टारगेट 6412 का देख रहा हूँ, and six four one two, पहले थ्री एट फाइव है, सिक्स थ्री एट फाइव है एंड उसके बाद जो लेवल मेरे रहेंगे स्टॉक में ये रहेंगे सिक्स फोर नाइन फोर, तो सिक्स फोर एट ज़ीरो ले लेंगे, सिक्स फोर एट ज़ीरो। ये लेवल मैं अपोलो हॉस्पिटल्स में देख रहा हूँ दोस्तों, ट्रेलिंग के साथ, विथ ट्रेलिंग, विदाउट ट्रेलिंग की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, विथ ट्रेलिंग की बात कर रहा हूँ। अगर ट्रेलिंग के लेवल मुझे देखने को मिले तो ठीक है, अगर नहीं देखने को मिले तो हम लोग आखिरी तक स्टॉक के अंदर पोजीशन बनाए बैठेंगे। अगर आपको कुछ डाउट है तो दोस्तों नया ऑसिलेटर लेके आया हूँ मैं आप लोगों के लिए, जो स्टॉक खुद इंडिकेट कर रहा है। एंड इसके सेटिंग्स भी आप देख लीजिए, इनपुट में ट्वेंटी फाइव लगाइए, ठीक है, ट्वेंटी फाइव लगा के बैठिए। जो स्टॉक इंडिकेट करता है प्रॉपर सेलिंग, जो इंडिकेट करता है स्टॉक का प्रॉपर बाइंग, और ये भी इंडिकेट करता है कि अगर स्टॉक टू हंड्रेड ई एम ए का सपोर्ट ले रहा है तो इसका हम लोगों को ब्रेकआउट मिलेगा, जो रैली है, जिसमें प्रीवियस टाइम मैट्रिक्स सीरीज दे, देखते हुए आपको एनालिसिस दिया था। अभी मैं दो महीने हुलमा के ऊपर आप लोगों को काम करवाने वाला हूं दोस्तों, तो मैं आपको इंडिकेटर प्लस ऑसिलेटर्स के बेनिफिट्स बताते हुए वो स्टॉक में कैसे काम करेंगे मैं वैसे आप लोगों को एनालिसिस भी देता रहूँगा, आपको भी समझ में आएगा कि हम लोगों को कितना पेशेंस से स्टॉक के अंदर काम करना है। बस मेरा सजेशन है ये लेवल्स पे आप ट्रेलिंग के साथ काम करिए, जो लेवल्स मैं आपको आज दिया हूँ। एंड अगर आपको कुछ भी डाउट है नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। यही था मेरा update and next analysis Apollo hospitals के लिए। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.